नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में सामान्य विज्ञान से महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपकी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों यह पार्ट दूसरा है, पार्ट पहला मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों आप जाकर पहला पार्ट भी देख सकते हैं। तो दोस्तों आज का इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल Shiksha Academy अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ भाई सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो पर चलते हैं। दोस्तों आज का इस वीडियो का पहला प्रश्न है, नर पुष्प और मादा दोनों को जन्म देने वाला पादप कहलाता है या कौन सा पादप कहलाता है? तो दोस्तों इसका आंसर है उभयलिंगाश्रयी। उभयलिंगाश्रयी। इसके बाद अगला प्रश्न, बैंगन किस फूल का पौधा हो पौधा है? दोस्तों इसका आंसर है सोलेनेसी। इसके बाद अगला प्रश्न, फल पकाने वाला हार्मोन्स हैं। दोस्तों फल पकाने वाला हार्मोन्स को कहते हैं एथिलीन्स। इसके बाद अगला प्रश्न, चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? दोस्तों इसका आंसर है हरे शैवाल के द्वारा। इसके बाद अगला प्रश्न, पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधे के विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है? तो इसका आंसर है क्लोएम्स के द्वारा। इसके बाद अगला प्रश्न की बात करें, अगला प्रश्न, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? दोस्तों विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। इसके बाद अगला प्रश्न, एग्रोएस्ट्रोलॉजी में अध्ययन होता है। दोस्तों एस्ट्रोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? दोस्तों इसका आंसर है घासों का। इसके बाद अगला प्रश्न, एंटीबायोटिक्स अधिक अधिकांशतः प्राप्त होते हैं। दोस्तों इसका आंसर है जीवाणुओं से। इसके बाद अगला प्रश्न, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? दोस्तों नाशपाती का भाग गुदेदार पुष्पासन खाया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न, जीन्स बने होते हैं। दोस्तों जीन्स बने होते हैं काहे के? डीएनए के। इसके बाद अगला प्रश्न, कोशिका को एक निश्चित रूप में प्रदान करती है। दोस्तों कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करती है उसे कहते हैं कोशिका भित्ति। इसके बाद अगला प्रश्न, जैविक वातावरण के दो घटक हैं। दोस्तों जैविक वातावरण के दो घटक कौन कौन से? पादप एवं जंतु। इसके बाद अगला प्रश्न, प्राकृतिक रबड़ एक बहुलक है। दोस्तों प्राकृतिक एक बहुलक है किसका? आइसोप्रीन का। इसके बाद अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, मनुष्य में द्विगुणित क्रो क्रोमोसोम्स की संख्या होती है। दोस्तों कितनी संख्या होती है? तेईस जोड़े। इसके बाद अगला प्रश्न, दी ऑरिजिन्स ऑफ स्पीशीज नामक पुस्तक किसने लिखी है? दोस्तों यह पुस्तक लिखी है डार्विन द्वारा लिखी गई है। इसके बाद अगला प्रश्न, मलेरि मलेरिया बुखार पैदा करने वाला प्रोटोआ है। इसका आंसर दोस्तों प्लाज्मोडियस प्लाज्मोडियम। इसके बाद अगला प्रश्न, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो इसका आंसर है कशेरुक रज्जु में। इसके बाद अगला प्रश्न, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? दोस्तों विटामिन डी का रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। इसके बाद अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न, जीवाणुओं में अभाव होता है। दोस्तों जीवाणुओं में अभाव होता है माइटोकॉन्ड्रिया का। इसके बाद अगला प्रश्न, नारियल का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? या नारियल का खाने योग्य भाग है तो इसका आंसर है भ्रूणपोष। इसके बाद अगला प्रश्न, वर्तिका और वर्त्याग्र उपयोगी उत्पादन होते हैं। इसका आंसर दोस्तों केसर में। इसके बाद अगला प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की भूमिका है। तो इसका आंसर दोस्तों प्रकाश का अवशोषण करना। इसके बाद अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक हो, कौन होता है? दोस्तों इसका आंसर है फफूंदी। इसके बाद अगला प्रश्न, वयस्क व्यक्तियों में अस्थियों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों वयस्कों में होती है 206 हड्डियां। इसके बाद अगला प्रश्न, खोपड़ी में अस्थियां होती हैं। तो दोस्तों खोपड़ी में 28 अस्थियां होती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, कशेरुकाओं की संख्या कितनी होती है? दोस्तों इसकी संख्या होती है 33। इसके बाद अगला प्रश्न, पसलियों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों पसलियों की संख्या होती है 24 पसलियाँ होती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, गर्दन में कशेरुकाएँ कितनी होती हैं? दोस्तों इसका आंसर है 7 होती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, श्वास गति कितनी होती है? दोस्तों श्वास गति होता है 16 बार प्रति मिनट, मतलब एक मिनट में आप 16 बार सांस लेते हैं।
इसके बाद अगला प्रश्न है दोस्तों, श्वेत रक्त कणिकाओं की आयु कितनी होती है? दोस्तों श्वेत रक्त कणिकाओं की आयु होती है एक से तीन दिन के बीच। इसके बाद अगला प्रश्न, चेहरे की अस्थियां कितनी होती हैं? दोस्तों चेहरे की अस्थियां होती हैं चौदह। इसके बाद अगला प्रश्न, जत्रुक की संख्या होती है, जत्रुक की संख्या होती है दो। इसके बाद अगला है दोस्तों, हथेली की अस्थियां कितनी होती हैं? दोस्तों हथेली में अस्थियां ओनली चौदह होती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, पंजे की अस्थियां कितनी होती हैं? दोस्तों पंजे की अस्थियां होती हैं पाँच। इसके बाद अगला प्रश्न की बात करें दोस्तों, अगला प्रश्न है, हृदय की दो धड़कनों के बीच का समय कितना होता है? दोस्तों हृदय की दो दो बार धड़कता है उसका समय होता है पॉइंट एट सेकेंड। इसके बाद अगला प्रश्न, एक श्वास में खींची गई वायु कितनी होती है? दोस्तों एक बार आप सांस लेते हैं उसमें आपके अंदर वायु जाती है 500 मिलीमीटर। इसके बाद अंगे आगे अगला प्रश्न दोस्तों, सुनने की क्षमता कितनी होती है? दोस्तों सुनने की क्षमता मनुष्य की होती है 20 से 120 डेसिबल तक। इसके बाद अगला प्रश्न, कुल दांत कितने होते हैं? दोस्तों दांत होते हैं बत्तीस। इसके बाद अगला प्रश्न, दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों दूध के दांतों की संख्या होती है बीस। अगला प्रश्न दोस्तों, अक्ल दाढ़ निकलने की आयु कितनी होती है? दोस्तों अक्ल दाढ़ निकलने की आयु होती है सत्रह वर्ष से पच्चीस वर्ष के बीच। इसके बाद अगला प्रश्न, शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? दोस्तों यह होती है बाईस अम्लों की संख्या। अगला प्रश्न दोस्तों, शरीर में तत्वों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों शरीर में तत्वों की संख्या होती है चौबीस। इसके बाद अगला प्रश्न, शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है? दोस्तों शरीर में रक्त की मात्रा होती है पाँच से छः लीटर के बीच में। इसके बाद अगला प्रश्न दोस्तों, शरीर के भार का लगभग सात प्रतिशत होती है, यानी कि पाँच से छः लीटर भी हो सकती है, और यदि आपका वजन जितना भी हो उससे लगभग सात परसेंट तक शरीर में ब्लड रहता है, यानी कि खून रहता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।